अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम Exercise 1.1 का Part 2 करने जा रहे हैं। इससे प्रीवियस वीडियो में हमने Exercise 1.1 का Part 1 किया था, जिसमें हमने इसके शुरू के क्वेश्चंस किए थे। क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3 हमारे Part 1 में मौजूद हैं और आज की वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर 4 से अपना काम शुरू करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 4 का Part 1 हमारे पास है, जिसमें हमें सिंप्लीफाई करना है 2 माइनस आयोटा की पावर है 4। Now we have to simplify it और हमें जो आयोटा की वैल्यूज, जो आयोटा की सिंप्लीफिकेशन हमने प्रीवियस वीडियो में देखी थी, उन सबको यूज करते हुए हमने इसे सिंप्लीफाई करना है। तो स्टूडेंट यहाँ पे 2 माइनस आयोटा की पावर 4 है, तो हम इस पावर 4 को ब्रेक कर सकते हैं पावर 2 में और देन एक 2 इसके बाहर इस तरह से लगा दें, तो 2 2 ज़ा 4 ही होता है। अब यहाँ पे a minus b whole square का फॉर्मूला हम यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं कि a माइनस बी का whole square is equals to a square minus two a b plus b square. अब यहाँ पे हम इम्प्लीमेंट करते हैं। अब ये 2 हमारे पास a है और आयोटा हमारे पास b है, तो a स्क्वायर यानी कि 2 का स्क्वायर ये हो जाएगा 2 का square minus two a b plus b square यानी कि आयोटा स्क्वायर, और इन सब के बाहर में है स्क्वायर, राइट। तो अब ये इक्वल हो जाएगा 2 का स्क्वायर हो जाएगा 4 माइनस 4 आयोटा और आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस 1। अब real, real 4 minus 1 is 3 minus 4 iota का स्क्वायर। अब ये 3 माइनस 4 आयोटा, अगेन इस पे यही फॉर्मूला लगेगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ये इक्वल हो जाएगा ए स्क्वायर यानी कि 3 का square minus two a b, three b is 4 iota plus b square यानी कि 4 आयोटा का होल स्क्वायर, राइट। ये स्क्वायर भी हमने ओपन कर दिया, 3 का स्क्वायर हो जाएगा 9, 3 टू ज़ा 6, 6 फोर ज़ा 24 iota plus 4 iota square. Now 9 minus 24 iota plus 4 iota square की वैल्यू माइनस 1। अब 4 माइनस से 1 से मल्टीप्लाई होगा, सॉरी 4 का स्क्वायर भी तो लेना था यहाँ पे, 16 हो जाएगा ये, 4 का स्क्वायर 16 आयोटा स्क्वायर। अभी हो जाएगा माइनस 16, तो 9 minus 16 minus 24 iota, the result will be 9 minus 16 is minus 7 minus 24 iota.
तो ये हमारा सिंप्लीफाइड रिजल्ट है। तो आयोटा की पावर को हमने यहाँ पे ख़त्म कर दिया और ये फाइनल रिजल्ट हमारे पास इस तरह से ये आ गया। अब इसी का Part 2 करते हैं और Part 2 में हमारे पास जो कंडीशन है जिसको हमने सिंप्लीफाई करना है ये है minus one minus iota under root three whole square. We have to simplify it. तो यहाँ पे भी सिंप्लीफाई करने के लिए अगर मैं यहाँ से माइनस कॉमन ले लूँ तो ये रह जाएगा one plus iota under root three का होल स्क्वायर। माइनस खत्म हो जाएगा क्योंकि माइनस के ऊपर स्क्वायर मौजूद है। सिर्फ हमारे पास क्या रह जाएगा, one plus iota under root three का होल स्क्वायर, राइट। अब ये हो गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर। अब हमें पता है कि अगर ए प्लस बी का होल स्क्वायर है ये इक्वल होता है a square plus two A B plus B square के। तो यहाँ पे पुट करते हैं हम ए स्क्वायर यानी कि वन का square plus two A B iota under root three plus B square iota under root three के ऊपर होल स्क्वायर। वन का स्क्वायर वन रहेगा plus two iota under root three plus, अब ये स्क्वायर आयोटा के ऊपर भी है और अंडर रूट थ्री के ऊपर भी स्क्वायर है, लेकिन अंडर रूट से स्क्वायर कैंसिल होके सिर्फ थ्री रह जाएगा। तो अब ये इक्वल होगा one plus two under root three iota, iota square की वैल्यू माइनस वन पुट करेंगे, थ्री से मल्टीप्लाई होके माइनस थ्री हो जाएगा, one minus three plus two under root three iota. Now one minus three is minus two, minus two plus two under root three iota. ये हमारा सिंप्लीफाइड रिजल्ट है। सिंप्लीफाइड हमने कैसे करना है, हमारी कोशिश होगी कि हम आयोटा के ऊपर से जो भी पावर होगी वो ख़त्म करें। तो इस केस में भी हमने जो आयोटा के ऊपर पावर थी वो ख़त्म कर दी और इस केस में भी हमने आयोटा की पावर ख़त्म करके सिंप्लीफाइड रिजल्ट ले आए। Now moving toward the next part, third part, minus one plus iota under root three whole square. तो अब इसे सॉल्व करने के लिए यहाँ से अगर हम माइनस कॉमन ले लें तो अंदर रह जाएगा one minus iota under root three का होल स्क्वायर।
मतलब ये माइनस कॉमन ले लिया तो इसका साइन भी चेंज करना पड़ेगा क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है। ये माइनस तो खत्म हो जाएगा क्योंकि स्क्वायर मौजूद है, स्क्वायर की वजह से बाहर वाला माइनस तो खत्म हो गया, अंदर रह गया one minus iota under root three का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे भी ए माइनस बी का होल स्क्वायर फॉर्मूला पुट करेंगे हम। A minus B whole square is equals to A square minus two A B plus B square. अब ये वन को ले लेंगे हम ए और आयोटा अंडर रूट थ्री को हम ले लेंगे बी। अब यहाँ पे हम फॉर्मूला इंप्लीमेंट करते हैं, ए स्क्वायर यानी कि वन का square minus two A B यानी कि one iota under root three plus B square यानी कि हो जाएगा iota under root three whole square. तो वन का स्क्वायर वन रहेगा minus two under root three iota, और यहाँ पे आयोटा के ऊपर भी स्क्वायर है और अंडर रूट थ्री के ऊपर भी स्क्वायर है, तो रूट से स्क्वायर कैंसिल होके सिर्फ थ्री रह जाएगा। तो ये इक्वल होगा one minus two under root three iota, iota square की वैल्यू माइनस वन और three minus one is minus three, one minus three is two minus two under root three iota. तो ये मेरे पास इसका सिंप्लीफाइड रिजल्ट आ गया। Now moving towards the next part, part number four, और पार्ट नंबर फोर है हमारे पास one plus iota whole cube. अब a plus b whole cube का फॉर्मूला हमें पता है, we know that a plus b whole cube is equals to a cube plus b cube plus three a square b plus three a b square. अब इस वन को लेंगे हम ए और आयोटा को लेंगे हम बी और फॉर्मूला ओपन करेंगे, ए क्यूब यानी कि वन का क्यूब प्लस बी क्यूब यानी कि आयोटा का cube plus three A square यानी कि वन का स्क्वायर बी यानी कि iota plus three A mean one B square mean iota का square. One cube is one iota cube, one का स्क्वायर वन रहेगा तो ये हो जाएगा three iota plus three iota square की वैल्यू माइनस वन थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगी। अब यहाँ पे रियल पार्ट को एक जगह पे करते हैं, वन थ्री वन ज़ा थ्री, लेकिन माइनस के साथ। अब ये है आयोटा क्यूब, तो आयोटा क्यूब के लिए यहाँ पे हम इसको ब्रेक कर सकते हैं, किसमें, आयोटा क्यूब को ब्रेक कर सकते हैं, iota square multiply by iota, basis same कर दी, पावर ऐड होगी तो थ्री वापस से बन जाएगी, plus three iota. One minus three is minus two plus iota square की वैल्यू आ जाएगी minus one, iota as it is plus three iota. तो ये हमारे पास हो जाएगा minus two plus minus minus iota one ज़ा आयोटा प्लस थ्री आयोटा। तो in the end minus iota, minus two minus iota plus three iota is plus का टू आयोटा। तो ये मेरे पास इसका सिंप्लीफाइड रिजल्ट आ गया है। This is the simplified form of the given question. ये जो हमारे पास वन प्लस आयोटा का होल क्यूब था, इसको हमने सिंप्लीफाइड किया and the final result is minus two plus two iota. Next part, part five हमारे पास है, जिसको हमने सिंप्लीफाई करना है under root two plus iota divided by under root two minus iota. तो स्टूडेंट ये वही है जो हमने प्रीवियस वीडियो में भी दो Complex Number को डिवाइड करना सीखा था, उसी तरह से यहाँ पे भी हमारे पास दो Complex Number है और इसको हमने डिवाइड करना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि हम इसके कॉन्जुगेट से इसको मल्टीप्लाई और डिवाइड करवा देते हैं। यहाँ पे मेंशन करते हैं कि multiply and divide by its conjugate, और कॉन्जुगेट क्या होगा, ये जो under root two minus iota है, सिर्फ इमेजिनरी पार्ट का साइन चेंज होगा, रियल पार्ट का साइन एज इट इज रहेगा, यानी कि अंडर रूट टू तो एज इट इज रहेगा, माइनस से ये हो जाएगा प्लस आयोटा और डिनोमिनेटर में भी under root two plus iota. अब इसको सिंप्लीफाई हमने करना है। सिंप्लीफाई करने के लिए न्यूमरेटर को आपस में मल्टीप्लाई करवा दें, under root two plus iota, ये हो जाएगा स्क्वायर, क्योंकि दोनों सेम टर्म है हम स्क्वायर ही लिख देते हैं, डिवाइडेड बाय, और ये है under root two minus iota और ये है under root two plus iota. तो ये भी फॉर्मूले में बंद हो रहा है। फॉर्मूला कौन सा होगा, a square minus b square, right. अब इसका फॉर्मूला ओपन करते हैं। फॉर्मूला ए प्लस बी का whole square, a square plus two a b plus b square, ये आयोटा है, प्लस बी स्क्वायर यानी कि आयोटा स्क्वायर, और जब डिवाइड करेंगे इसे तो टू से अंडर रूट टू कैंसिल होके टू माइनस आयोटा स्क्वायर रह जाएगा। फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं, ये कैंसिल हो जाएगा, two plus two under root two iota, iota square की value minus one, divided by two minus iota square, iota square की वैल्यू माइनस वन।
तो टू माइनस वन ये हो जाएगा one plus two under root two iota divided by two minus minus plus one, two plus one is three. अब इसको सेपरेट करके भी दिखा दें, रियल पार्ट को अलग कर दें, वन अपॉन थ्री अलग कर दिया, two under root two upon three iota को हमने सेपरेट कर दिया और यही हमारा फाइनल रिजल्ट है। Now moving toward the next part, part six. और पार्ट सिक्स में हमारे पास क्वेश्चन है कि one plus iota divided by one minus iota और ये मल्टीप्लाई हो रहा है two minus iota divided by one minus iota. अब अगेन इसको सिंप्लीफाई करना है हमने, न्यूमरेटर में जो दोनों Complex Number है उनको आपस में मल्टीप्लाई करवा देते हैं, तो ये हमारे पास हो जाएगा one plus iota into two minus iota और वन माइनस आयोटा, ये भी one minus iota, one minus iota का होल स्क्वायर। अब इसको मल्टीप्लाई करवा दें, टू वन ज़ा टू माइनस आयोटा वन ज़ा iota plus two iota plus minus minus iota square और डिनोमिनेटर में भी फॉर्मूला ओपन कर देते हैं, one minus two a b plus b square यानी कि आयोटा स्क्वायर। तो ये हो जाएगा two minus iota plus two iota is plus iota minus iota square की वैल्यू माइनस वन। डिनोमिनेटर में क्या आ जाएगा, one minus two iota, iota square की वैल्यू माइनस वन। तो ये है two plus iota minus minus plus one और ये प्लस का वन या माइनस का वन तो ख़त्म हो जाएगा, माइनस टू आयोटा रह गया। अब क्या करें, थ्री प्लस आयोटा हो जाएगा ये, two plus one is three plus iota divided by minus two iota. अभी भी डिनोमिनेटर में आयोटा मौजूद है, तो हम क्या करेंगे, दोबारा से डिनोमिनेटर को रेशनलाइज करेंगे और इसको मल्टीप्लाई करवाएंगे। माइनस है तो यहाँ पे two iota divided by two iota से, राइट। तो अब इसको मल्टीप्लाई करवा दें, टू आयोटा थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो थ्री टू ज़ा six iota plus two iota square और डिनोमिनेटर में माइनस टू टू ज़ा फोर आयोटा स्क्वायर, तो six iota plus two iota square की जगह पे हम पुट करेंगे minus one divided by minus four और आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन पुट कर देंगे। तो ये हो जाएगा six iota plus minus minus two one ज़ा टू और ये हो जाएगा फोर। यहाँ से टू कॉमन आ रहा है, टू कॉमन ले लेते हैं। टू कॉमन लेने के बाद अंदर रह जाएगा three iota minus one upon four, तो टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर। तो फाइनल रिजल्ट मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, ये हो जाएगा two minus three iota upon two, sorry one minus three iota, one minus, final result मैं दोबारा लिख रही हूँ यहाँ पे, three iota minus one by two, right. अब अगर मैं इस वन को पहले लिखूं तो ये हो जाएगा minus one plus three iota upon two, और अगर सेपरेट लिखें तो ये हो जाएगा minus one by two plus three upon two iota. तो ये हमारे पास इसका सिंप्लीफाइड रिजल्ट है। Now moving towards the next part, अब इसके नेक्स्ट पार्ट की तरफ चलते हैं। ये हमारे पास है पार्ट सेवन, और पार्ट सेवन में जो हमारे पास क्वेश्चन है जिसको सिंप्लीफाई करना है, ये प्लस, ये है टू प्लस आयोटा का square divided by three minus four iota. अब दो Complex Number को हमने डिवाइड करना है, तो स्टूडेंट हमने इसकी डिवीजन सीखी हुई है, प्रीवियस पार्ट पे हमने देख लिया था कि दो अगर Complex Number है तो उसको डिवाइड कैसे करना है, लेकिन डिवाइड करने से पहले हम इसका स्क्वायर खोलते हैं। A plus B whole square is equals to A square plus two A B plus B square divided by three minus four iota. तो ये हो जाएगा टू का square four plus four iota plus iota square, iota square is equals to minus one, और ये डिवाइड हो रहा है three minus four iota. Four minus one is three plus four iota divided by three minus four iota, right. अब हमने क्या करना है कि इसको मल्टीप्लाई डिवाइड करना है इसके कॉन्जुगेट से। ये थ्री माइनस फोर आयोटा है तो किस किस तरह से इसको रेशनलाइज करेंगे डिनोमिनेटर को, ये हो जाएगा थ्री प्लस फोर आयोटा और इसको डिवाइड करवाएंगे थ्री प्लस फोर आयोटा के साथ। तो ऊपर तो ये हो जाएगा स्क्वायर, यानी कि थ्री प्लस फोर आयोटा का होल स्क्वायर हो जाएगा, और डिवाइड में A minus B A plus B, A square minus B square का फॉर्मूले में बंद करेंगे। अब ऊपर हम फॉर्मूला ओपन करते हैं, ए स्क्वायर यानी कि थ्री का square plus two A B, A is three, B is four iota plus B square यानी कि फोर आयोटा का स्क्वायर, और डिनोमिनेटर में आ जाएगा थ्री का स्क्वायर इज नाइन, फोर का square sixteen iota square, right. अब थ्री का square nine plus three to ज़ा सिक्स, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर आयोटा, फोर का स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटीन और आयोटा स्क्वायर, और डिनोमिनेटर में आ जाएगा नाइन प्लस सिक्सटीन। सिक्सटीन कैसे हुआ, प्लस सिक्सटीन कैसे हुआ, आयोटा स्क्वायर की वैल्यू पुट की, minus one minus minus plus हो जाएगा। Now nine plus twenty four iota अब आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, तो ये हो जाएगा माइनस सिक्सटीन और sixteen plus nine is twenty five. Now nine minus sixteen ये हो जाएगा हमारे पास minus seven plus twenty four iota और डिनोमिनेटर में है ट्वेंटी फाइव। अब इसको सेपरेट करके लिख दीजिए, यानी कि सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव अलग कर दीजिए और फोर अपॉन ट्वेंटी फाइव यानी कि रियल पार्ट अलग कर दिया, इमेजिनरी पार्ट अलग कर दिया, और यही हमारा फाइनल रिजल्ट है, right? This is your final result. Now moving towards the next part, that is part eight. और पार्ट एट में जो क्वेश्चन हमारे पास है ये है one upon two minus iota का स्क्वायर। अब अगेन इसको सिंप्लीफाई करने के लिए सबसे पहले तो हमें इसका स्क्वायर खोलना है, ए माइनस बी का whole square, a square minus two a b, a is two and b is iota, plus b square यानी कि आयोटा स्क्वायर। तो वन अपॉन टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर, टू टू ज़ा फोर आयोटा और आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन, तो ये इक्वल हो जाएगा one, four minus one is three minus four iota. अब दोबारा से इसको हमने रैशनलाइज करना है, यानी कि इसको मल्टीप्लाई बाय मल्टीप्लाई और डिवाइड करवाना है। One upon one upon three minus four iota को मल्टीप्लाई करवाएंगे three plus four iota divided by three plus four iota के साथ। तो थ्री प्लस फोर आयोटा को वन से करें तो थ्री प्लस फोर आयोटा और a minus b a plus b, a square minus b square, right. तो ये हो जाएगा थ्री प्लस फोर आयोटा और डिनोमिनेटर में आएगा थ्री का square nine minus four iota square. तो ये हो जाएगा थ्री प्लस फोर आयोटा और nine minus four iota square की वैल्यू माइनस वन, तो ये हो जाएगा थ्री प्लस फोर आयोटा और nine minus minus plus four, तो three plus four iota nine plus four is thirteen. यहाँ पे हमने फोर का स्क्वायर नहीं लिया, ये मिस्टेक कर दी हमने, ये सिक्सटीन होगा, फोर का square is sixteen iota square.
तो ये आयोटा स्क्वायर माइनस वन होके ये प्लस सिक्सटीन हो जाएगा, राइट। तो प्लस सिक्सटीन करें इसको तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, राइट। अब इसको सेपरेट कर देते हैं, थ्री अपॉन ट्वेंटी फाइव को सेपरेट कर दिया और four upon twenty five iota को हमने सेपरेट कर दिया और यही हमारा सिंप्लीफाइड रिजल्ट है। तो हमने जो गिवन, गिवन जो क्वेश्चन था इसको हमने सिंप्लीफाइड फॉर्म में ले आए, ये हमारे पास था, इसमें से हमने आयोटा के ऊपर स्क्वायर खत्म करके इसको सिंप्लीफाइड फॉर्म में ले आए। तो हमने क्वेश्चन नंबर फोर के सारे पार्ट्स कर लिए। Now moving to what question number five. Question number five करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में हमारे पास है कि एक Complex Number हमें गिवन है जो कि है z is equals to one, uh, plus minus iota, और ये इस इक्वेशन को सेटिस्फाइड कर रहा है। तो स्टूडेंट जब इक्वेशन को सेटिस्फाई करवाना हो तो हमें क्या करना पड़ता है, इक्वेशन यहाँ पे लिखने के बाद z square minus two z plus two is equals to zero, ये इज इक्वल्स टू जीरो है। अब इसको लेट से हमने कह दिया इक्वेशन नंबर वन। तो अब हमने क्या करना है, z की जगह पे हमने पुट करवाना है z is equals to one plus iota, put in equation one, right. तो इक्वेशन वन में z की जगह पे हमने पुट किया one plus iota square, z की जगह पे one plus iota plus two is equals to zero. तो वन प्लस आयोटा स्क्वायर का फॉर्मूला ओपन कीजिए, a square plus two a b plus b square और minus two minus two iota plus two is equals to zero. तो अगर इस तरफ से भी आंसर जीरो आता है तो इसका मतलब ये है कि दोनों साइड इक्वल हो जाएंगी। टू आयोटा प्लस में टू आयोटा माइनस में ये भी कैंसिल हो गया। One plus iota square is equals to zero, iota square की वैल्यू होती है माइनस वन, तो वन माइनस वन, तो वन माइनस वन यानी कि zero is equals to zero. तो इसका मतलब है कि z is equals to one plus iota is the root of the given equation, right. Now अब हम माइनस वाला भी पुट कर देते हैं, put z is equals to one minus iota, तो इसको भी इक्वेशन वन में पुट करेंगे। तो इक्वेशन वन में जहां जहां z है हम पुट कर देंगे वन माइनस आयोटा, z की जगह पे one minus iota plus two is equals to zero. तो ये हो जाएगा a square minus two a b plus b square और यहाँ पे minus two plus two iota plus two is equals to zero. तो प्लस टू से माइनस टू खत्म हुआ, माइनस टू आयोटा से प्लस टू आयोटा खत्म हुआ, one plus iota square is equals to zero. Again iota square की जगह पे माइनस वन पुट कर देंगे is equals to zero, one minus one is equals to zero, तो zero is equals to zero. तो हमने यहाँ पे ये प्रूफ कर दिया।
कि z is equals to one plus minus iota, यानी कि एक दफा वन प्लस आयोटा और एक दफा वन माइनस आयोटा, दोनों ही सेटिस्फाई कर रहे हैं इक्वेशन को, गिवन इक्वेशन को सेटिस्फाइड कर रहे हैं, और हमने ये प्रूफ करके भी दिखा दिया, राइट, हेंस प्रूफ्ड। अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्स शुरू करने जा रहे हैं जिसमें हमने कॉन्जुगेट भी निकालना है और एब्सोल्यूट वैल्यू भी निकालनी है, और हमारे पास Complex Number गिवन है। Part 1 कर रहे हैं जिसमें है फोर प्लस फाइव आयोटा। अब हमने इसका Complex Number, अ, इस Complex Number का कॉन्जुगेट भी निकालना है और कॉन्जुगेट के बाद हमने इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू भी निकालनी है। तो सबसे पहले हम इसका कॉन्जुगेट निकाल लेते हैं। तो स्टूडेंट जब भी आपके पास, लेट से मैंने इसको कह दिया z is equals to four plus five iota, इसको z का नाम दे दिया, कॉन्जुगेट के लिए इसके ऊपर बार लगा देते हैं, यानी कि ये मेरे पास है फोर प्लस फाइव आयोटा, तो फोर प्लस फाइव आयोटा का मुझे निकालना है बार, बार मीन कॉन्जुगेट। तो कॉन्जुगेट निकालते हुए आपको याद रखना है कि सिर्फ और सिर्फ जो आपका इमेजिनरी पार्ट होगा आपने उसका सिर्फ साइन चेंज करना है, रियल पार्ट का कुछ भी चेंज नहीं करना, real part as it is रहेगा, सिर्फ कॉम्प्लेक्स पार्ट का साइन चेंज कर देना है। अगर ये प्लस में है तो माइनस कर दें, माइनस में है तो प्लस कर दें। तो ये मेरे पास कॉन्जुगेट का रिजल्ट ही आ गया। और उसी तरह से अगर मुझे इसका एब्सोल्यूट निकालना है, एब्सोल्यूट वैल्यू निकालनी है, तो ये इक्वल होगा under root A square plus B square के। अब यहाँ पे इसको मैं इस तरह से भी लिख सकती हूँ फोर कॉमा फाइव, मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी सिखाया था कि अगर आयोटा लिखना है तो प्लस या माइनस डाल दीजिए, मतलब जो भी है, लेकिन अगर आपको ब्रैकेट फॉर्म में लिखना है तो हम आयोटा नहीं लिखते हैं। यहाँ पे ए की वैल्यू फोर है और बी की वैल्यू है फाइव, तो यहाँ पे पुट करते हैं ए स्क्वायर, यानी कि ये हो जाएगा फोर का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटीन प्लस ट्वेंटी फाइव, तो सिक्सटीन प्लस ट्वेंटी फाइव किसके इक्वल होता है, फोर्टी वन के। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि जो एब्सोल्यूट वैल्यू है गिवन Complex Number की वो हमारे पास आई है अंडर रूट फोर्टी वन, और यही हमारे पास इसका फाइनल रिजल्ट है। एब्सोल्यूट वैल्यू भी निकाल ली और हमने ऊपर इसका कॉन्जुगेट भी निकाल लिया। अब इसका नेक्स्ट पार्ट करते हैं, नेक्स्ट पार्ट Part 2। Part 2 में हमारे पास है माइनस वन प्लस सेवन आयोटा। अब इसका भी हम कॉन्जुगेट निकाल लेते हैं। सबसे पहले कॉन्जुगेट निकलेगा कि let z is equals to.
Z is equals to minus one plus seven iota. अब मुझे निकालना है इसका conjugate, that is equals to minus one plus seven iota और ऊपर लगा दूंगी मैं बार, राइट। तो ये रियल पार्ट तो एज इट इज रहेगा, सिर्फ जो कॉम्प्लेक्स पार्ट होगा, जो इमेजिनरी पार्ट होगा, इसका होगा साइन चेंज। तो ये मेरे पास आ जाएगा इसका conjugate, minus one minus seven iota is the conjugate of the given complex number. Now moving towards the absolute value z bar, अब ये इक्वल होगा अंडर रूट ए स्क्वायर। अब यहाँ पे ए बी से कैसे लिखेंगे, minus one comma seven, A की वैल्यू है माइनस वन, बी की वैल्यू है सेवन, तो ये हो जाएगा माइनस वन का स्क्वायर प्लस सेवन का स्क्वायर। माइनस वन का स्क्वायर वन रहेगा, सेवन का स्क्वायर हो जाएगा फोर्टी नाइन, तो ये हो जाएगा अंडर रूट फिफ्टी। और अंडर रूट फिफ्टी को अगर मैं ब्रेक करूं फर्दर इस तरह से, तो टू से ब्रेक करूं तो ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, तो ये ब्रेक होगा two into five into five, दो दफ़ा फाइव है तो एक फाइव रूट से बाहर आ जाएगा, तो ये होगा फाइव अंडर रूट टू। तो मेरे पास इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू आ गई five under root two. Now moving towards the third part. अब थर्ड पार्ट में जो क्वेश्चन हमें गिवन है ये है under root three iota, that's it. अब मुझे निकालना है इसका कॉन्जुगेट। तो कॉन्जुगेट निकालने के लिए सबसे पहले मैंने इसको z is equals to zero plus under root three iota इस तरह से भी लिख सकते हैं क्योंकि इसमें रियल पार्ट है ही नहीं। अब मुझे इसका कॉन्जुगेट लेना है तो कॉन्जुगेट में सिर्फ इमेजिनरी का साइन चेंज होता है, तो ये हो जाएगा zero minus under root three iota, और जीरो को अगर हम ओमिट कर दें तो सिर्फ minus under root three iota is the conjugate of the given complex number. अब मुझे निकालना है इसका absolute value, that is equals to A square plus B square. अब इसमें ए तो है ही नहीं, तो ए हो जाएगा हमारे पास जीरो और बी हो जाएगा अंडर रूट थ्री। तो ये वैल्यूज हम यहाँ पे पुट करते हैं, जीरो ये हो जाएगा ए स्क्वायर यानी कि जीरो का स्क्वायर प्लस रूट थ्री का स्क्वायर, राइट। रूट से ये स्क्वायर कैंसिल हुआ, सिर्फ रह गया अंडर रूट थ्री। तो मेरे पास इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू आ गई जो कि है अंडर रूट थ्री। तो यही मेरा इसका फाइनल रिजल्ट है। तो हमने एब्सोल्यूट वैल्यू भी निकाल ली इसकी और कॉन्जुगेट भी फाइंड आउट कर लिया था ऊपर।
Now moving towards part number four, और ये है under root seven minus three iota, right. तो अब मुझे पहले इसका कॉन्जुगेट निकालना है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको z के इक्वल लेंगे, under root seven minus three iota. जब कॉन्जुगेट लेना है तो ऊपर लगाएंगे बार, कॉन्जुगेट लेते हुए रियल पार्ट तो एज इट इज आता है, सिर्फ इमेजिनरी पार्ट का हम साइन चेंज कर देंगे। अब ये माइनस में था तो हमने इसको प्लस कर दिया, तो ये मेरे पास इसका कॉन्जुगेट का रिजल्ट आ गया है। अब मुझे निकालनी है इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू। एब्सोल्यूट वैल्यू निकालने के लिए फॉर्मूला होता है under root a square plus b square. अब इसकी अगर मैं इसको इस फॉर्म में लिखूं तो ये हो जाएगा under root seven comma minus three. तो ए की वैल्यू है यहाँ पे हमारे पास अंडर रूट सेवन और बी की है माइनस थ्री। तो जब हम इसमें पुट करेंगे तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर यानी कि अंडर रूट सेवन का स्क्वायर, बी स्क्वायर यानी कि माइनस थ्री का स्क्वायर। तो रूट से स्क्वायर खत्म हुआ, ये रह गया अंडर रूट सेवन और ये माइनस से स्क्वायर खत्म हुआ तो थ्री का स्क्वायर, ये बीच में प्लस होगा। अब ये माइनस थ्री का स्क्वायर सिर्फ नाइन रह जाएगा, तो ये वैल्यू आ जाएगी nine plus seven that is sixteen, under root sixteen. और अंडर रूट सिक्सटीन किसके इक्वल होता है, फोर के इक्वल होता है। सिक्सटीन का स्क्वायर रूट आप कैलकुलेटर से भी निकाल सकते हैं, that is equals to four. तो ये हमने इसके मॉड की भी वैल्यू फाइंड आउट कर ली है। Now moving towards the next part, और पार्ट नंबर फाइव है हमारे पास। पार्ट फाइव में है minus three minus four iota, right. तो इसको अगेन हमने z के इक्वल लिया, minus three minus four iota. अब मुझे इसका कॉन्जुगेट निकालना है, तो कॉन्जुगेट में सिर्फ और सिर्फ इमेजिनरी का साइन चेंज करेंगे, minus three plus four iota. अब इसका हमने निकालना है absolute value. Absolute value is equals to a square यानी कि माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर यानी कि माइनस फोर का स्क्वायर। तो ये हो जाएगा प्लस थ्री का square is nine plus four का square is sixteen, sixteen plus nine, अगर आप इसको प्लस कीजिए तो ये सिक्सटीन प्लस नाइन आपके पास आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव का रूट होता है हमारे पास फाइव, ट्वेंटी फाइव का रूट होता है हमारे पास फाइव, तो यही हमारा फाइनल रिजल्ट है।
Now moving towards the next part, part six. Part six में हमारे पास है फाइव माइनस फोर आयोटा का होल स्क्वायर। अब सबसे पहले मुझे इसके लिए, अ, इसको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा पहले, और सिंप्लीफाई ये कैसे होगा, a minus b whole square का फॉर्मूला ओपन करते हैं। A square minus two A B plus B square यानी कि फोर आयोटा का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, टेन फोर ज़ा फोर्टी आयोटा प्लस फोर का square sixteen iota square, twenty five minus forty iota plus sixteen iota square की value minus one, twenty five minus sixteen minus forty iota, तो ट्वेंटी फाइव माइनस सिक्सटीन ये हो जाएगा नाइन माइनस फोर्टी आयोटा। इसको लेट से हमने कह दिया कि ये z के इक्वल है, ठीक है। अब मुझे इसका कॉन्जुगेट निकालना है। कॉन्जुगेट में क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ इमेजिनरी का साइन चेंज होता है, तो इसका कॉन्जुगेट होगा नाइन प्लस फोर्टी आयोटा, ये इसका कॉन्जुगेट होगा। अब मुझे एब्सोल्यूट वैल्यू निकालनी है इसी की। एब्सोल्यूट वैल्यू निकालने के लिए अंडर रूट नाइन का स्क्वायर प्लस इस, इसका निकालेंगे हम absolute value plus minus forty का स्क्वायर, राइट। नाइन का स्क्वायर ये हो जाएगा एट्टी वन और फोर्टी का स्क्वायर ये हो जाएगा सिक्सटीन हंड्रेड, तो ये हो जाएगा वन सिक्स एट वन, और जब अंडर रूट लेंगे वन सिक्स एट वन का यू विल गेट फोर्टी वन। तो ये मेरे पास इसका एब्सोल्यूट वैल्यू आ गई है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का सेवन पार्ट करने जा रहे हैं। सेवन पार्ट में है two upon three minus under root minus nine upon sixteen. अब स्टूडेंट यहाँ पे आपको ये नजर आ रहा होगा कि आयोटा कहीं मेंशन नहीं है, तो ये अंडरस्टूड है कि अगर आप अंडर रूट के अंदर माइनस देख लें इट्स मीन कि वो Complex Number ही है। तो हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं two upon three minus under root minus की जगह पे आ जाता है आयोटा और under root nine is three और अंडर रूट सिक्सटीन इज फोर, तो इसको हम इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, राइट। तो ये हो गया two upon three minus three upon four iota, और लेट से हमने इसको कह दिया कि ये जेड के इक्वल है। अब मुझे इसका कॉन्जुगेट निकालना है, तो इसका कॉन्जुगेट इक्वल हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ इमेजिनरी पार्ट का साइन चेंज होगा, यानी कि plus three upon four iota हो जाएगा। तो ये इसका कॉन्जुगेट हमने फाइंड आउट कर लिया है।
अब चलते हैं इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू की तरफ। तो under root two upon three का square plus three upon four का होल स्क्वायर। तो टू अपॉन थ्री का स्क्वायर करें, टू का स्क्वायर ये हो जाएगा फोर अपॉन थ्री का स्क्वायर इज नाइन, थ्री का स्क्वायर ओके, अब आगे चलते हैं। थ्री का स्क्वायर इज नाइन एंड फोर का स्क्वायर इज सिक्सटीन। स्टूडेंट यहाँ पे ये बात याद रखिएगा कि हम जब भी मॉड निकाल रहे हैं यहाँ पे तो हम इस z का मॉड निकाल रहे हैं, ना कि इस, ना कि इसके कॉन्जुगेट का, राइट। तो ये z इक्वल हो जाएगा अंडर रूट, अब यहाँ पे हम इसका एलसीएम ले लेते हैं, तो एलसीएम लेके आप इसे सॉल्व करेंगे तो रिजल्ट आएगा आपके पास one forty four, one forty five upon one forty four. अब वन फोर्टी फाइव तो रूट से बाहर आ नहीं सकता, तो वो तो रहेगा वन फोर्टी फाइव और डिनोमिनेटर में आ जाएगा अंडर रूट वन फोर्टी फोर जो कि इक्वल होता है ट्वेल्व के। तो mod of z is equals to under root one forty five upon twelve. तो ये हमारा फाइनल रिजल्ट आ गया है। Now moving towards the next part, part number eight. और पार्ट एट में हमारे पास है one plus iota into one plus two iota और ये डिवाइड होगा थ्री प्लस आयोटा के साथ। तो पहले इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। वन वन ज़ा one plus two iota plus iota one ज़ा iota plus two iota square और डिनोमिनेटर में three plus iota as it is. तो ये वन प्लस थ्री आयोटा और आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, तो ये हो जाएगा minus two upon three plus iota. One minus two is minus one plus three iota और ये डिवाइड होगा थ्री प्लस आयोटा के साथ। अब इसके कॉन्जुगेट से इसको मल्टीप्लाई डिवाइड करवा देते हैं। तो आप इसको सिंप्लीफाई करते हैं। सिंप्लीफाई करने से जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस वन मल्टीप्लाई होगा थ्री के साथ, minus three minus minus plus iota plus three three ज़ा nine iota plus minus minus three iota square और ये डिवाइड होगा a plus b a minus b, a square minus b square, फॉर्मूले में बंद कर देंगे।
तो minus three iota plus nine iota ten iota हो जाएगा, और ये प्लस थ्री होगा क्योंकि आयोटा की वैल्यू होती है माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस होके प्लस थ्री हो जाएगा और ये इससे कैंसिल भी हो जाएगा, और ये आ जाएगा थ्री का square nine minus iota square is minus one, तो ये आ जाएगा ten iota upon nine plus one that is ten. तो टेन से टेन कैंसिल होके मेरे पास लेट से कि ये z चल रहा था तो z की वैल्यू आ जाएगी आयोटा, और जब इसका कॉन्जुगेट निकालेंगे तो इमेजिनरी पार्ट का साइन चेंज होता है तो ये आ जाएगा माइनस आयोटा। तो कॉन्जुगेट तो आ गया मेरे पास माइनस आयोटा, और जब इसका मॉड निकालेंगे तो मॉड भी सिंपल तरीके से निकल आएगा क्योंकि रियल पार्ट तो है ही नहीं, तो ये हो जाएगा जीरो का स्क्वायर प्लस माइनस वन, तो इसका मॉड इक्वल आ जाएगा वन के, राइट। इसको सिंप्लीफाई कर दीजिए तो अंडर रूट वन हमारे पास वन के इक्वल हो जाएगा। तो यही हमारे इसके मॉड का भी रिजल्ट है। तो स्टूडेंट यहाँ पे हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स के सारे पार्ट्स कर लिए हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स के सारे पार्ट्स कर लिए हैं। किसी भी पार्ट में प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। क्वेश्चन नंबर सेवन से हम अगली वीडियो में अपना काम शुरू करेंगे। थैंक यू सो मच कि आपने मेरी वीडियो एंड तक देखी।